सब्सक्राइब कीजिए इहंदी उर्दू Hindu channel को और प्रेस कीजिए इस बैल आइकन को हमारे टech वीड़ो सब से पहले देखने के लिए हेलो दोस्तों इह नी उड़तु चैनल में आप सभी का सभावत है दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं आपके विंडोज 11 में आपका जो सर्च रहता है दोस्तों यहां पे आपको कोई भी एक स्पेसिफिक फाइल टाप को यहां से सर्च में से हाइट क करना नहीं है दोसको कैसे करते हैं आपको बताने वाला ओं तो सबसे पहले windows की Прेस किजए और यहां पे आपको सर्च करना दोस्तों इंडेक्सिंग ऑप्शन्स इस तरीके से आपको सर्च करना और जो इसको ऊफन कर लेना थीक है उसके बाद जो है आप दोस्तों नहां पे आपको एडवांस का जो है option मिलेगा उस पे क्लिक कीजिए जैसे ही आप उस पे करेंगे दोस्तों और एक window उपन हो जाएगा और उसके बाद नहां पर आपको उपन करना है आपके पास जो फाइल टाइप आपके सर्च मेन्यू में शो करेंगे वह सारे आपको आपको शो करेंगे जैसे आप आपको देख सकते हैं जिप फाइल है MP4 है इसमें से अगर आपको कोई भी एक फाइल टाइप को जो है आपके सर्च मेन्यू में सर्च करना तो आपको ज रहता है आप अंस्वेड थी call और फाइल ठीक है अब के बाद अपका यहे मेन इससर नहीं करेगा दीक 4जão मिलन मिलेगा देख सकते हैं इस पर आपको जाना है और यहां पर देख सकते हैं दोस्तों री बिल्ड का आपको यहां पर एक option मिलेगा आप आपके देख सकते हैं जैसे आप क्लिक करेंगे यहां पर थोड़ा time लग सकता है एक new search menu जो है दोस्तों री बिल्ड होगी आपके windows 11 में तो यह जो process रहता है आप on screen process जो है फालो करके इसको जो है complete किजिए उसके बाद आपने जो भी एक specific file type को आपके windows 11 search menu से हाइट किया है अगर आप वो file type आपके windows 11 search menu में search करेंगे तो अब आपको जोज़ोसों वो show नहीं करेंगी तो यह एक easy औ जादा कुछ है निए इस वीडियो में बताने के लिए easy सा short सा simple सा video है अगर आपको यह वीडियो पसंद आ गई हो तो दोस्तों लाइक कीजिए share कीजिए और हमारे चैनल के subscribe के भी ना मत जाएए मिलते हैं दोस्तों इसी तरह के और भी interesting videos के साथ thank you very much